नमस्कार किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे धान की नर्सरी का पीलापन। अर्थात जब हम अपने धान की नर्सरी बोते हैं या लगाते हैं तो किसान भाइयों उसमें पीलापन आ जाता है। उसी टॉपिक पर आज हम बात करेंगे। तो यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और पास वाली घंटी को भी दबाएं ताकि हमारे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको तुरंत प्राप्त हो। किसान भाइयों, आप कमेंट्स करके हमें ये बताएं कि आप किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं किसान भाइयों, अर्थात कौन सी फसल की जानकारी के बारे में वीडियो चाहते हैं, मैं उस पर वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूँगा किसान भाइयों। तो किसान भाइयों बात करते हैं धान की नर्सरी में पीलापन। किसान भाइयों, कुछ नर्सरियों में इसका पीलापन लोहा तत्व की कमी के कारण होता है, अर्थात फेरस सल्फेट की कमी के कारण भी हो जाता है किसान भाइयों। जैसे आपकी जो नर्सरी है, यदि वह चिकनी काली मिट्टी में है अर्थात दोमट मिट्टी में है तो वह कम से कम पीली पड़ेगी। यदि आपकी नर्सरी रेतीली ज़मीन में है तो वह ज़्यादा पीली पड़ सकती है किसान भाइयों, अर्थात उसमें ज़्यादा समस्याएँ आ सकती हैं। तो आपकी फसल जो नर्सरी है किसी भी कैसी भी प्रकार की ज़मीन में हो, मैं आपको दोनों की प्रकार की ज़मीन के लिए उपाय बता रहा हूँ किसान भाइयों। सबसे पहले किसान भाइयों, जब हमारी नर्सरी पीली पड़ जाती है तो वह अच्छे से ग्रोथ नहीं कर पाती और जो हमारी धान की फसल होती है वह लगाने में लेट हो जाती है किसान भाइयों, जिससे हमें उसकी भरपूर पैदावार नहीं मिल पाती। तो सबसे पहले हमें उस पर करना क्या किसान भाइयों कि हमें उसकी हल्की सिंचाई करनी है और उस पर चिलेटेड जिंक, जो स्प्रे वाली जिंक आती है चिलेटेड जिंक, उसका हमें स्प्रे करना है किसान भाइयों। लगभग बीस एम एल टंकी के हिसाब से जो करना हमें इसका स्प्रे, जब पंद्रह लीटर पानी में बीस एम एल डालनी है और उसका स्प्रे कर देना है किसान भाइयों। उसके दो से तीन दिन के बाद हमें कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का स्प्रे कर देना है, लगभग पचास ग्राम पर टंकी के हिसाब से। ये दोनों स्प्रे एक साथ ना लगाएं, इनका बीच में दो दिन का अंतर रखें किसान भाइयों। इससे आपकी नर्सरी जो है काली भी हो जाएगी और जो आपकी नर्सरी में ऊपर से सफ़ेद पत्ते पड़ जाते हैं, काले पीले पड़ जाते हैं या लाल रंग के हल्के पत्ते पड़ जाते हैं, जिससे नर्सरी सूखने के इसके जैसे दिखाई देती है किसान भाइयों, वे दोनों ही सही हो जाएंगे किसान भाइयों। तीसरा किसान भाइयों, आपको काम करना है कि जब अपनी नर्सरी को पानी दें तो उसमें जो माइक्रो न्यूट्रिएंट वाली जिंक आती है, अच्छा मिक्सचर जो जिंक आती है, आप उसमें लगभग छः किलो धानों में पाँच सौ ग्राम जिंक बखेरें और एक किलो यूरिया के साथ बखेर दें और उसमें हल्का सिंचाई कर दें किसान भाइयों। तो इससे आपकी जो नर्सरी है वह काफ़ी हद तक काली हो जाएगी किसान भाई, अर्थात अच्छे से ग्रोथ करने लगेगी किसान भाइयों। यदि किसान भाइयों आपकी नर्सरी धीरे से ग्रोथ कर रही है तो उसके लिए आप जो जिंक उसमें डालें, उसी जिंक में हल्की सी लेटे की खली अर्थात ढाई सौ ग्राम लेटे की खली मिला लें या पाँच सौ ग्राम लेटे की खली पाँच सौ ग्राम जिंक में मिला लें और सिंचाई कर दें बखेर कर। इससे आपकी जो नर्सरी तेज़ी से ग्रोथ करेगी किसान भाइयों। और आप उसमें ह्यूमिक एसिड का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। किसी अच्छी कंपनी का ह्यूमिक एसिड लेकर सौ ग्राम ह्यूमिक एसिड छः किलो धानों में आप डाल दें यूरिया में मिलाकर और हल्का सी सिंचाई कर दें किसान भाइयों। इससे आपकी नर्सरी भी अच्छी तरीके से चलेगी किसान भाइयों और जल्दी से तैयार हो जाएगी किसान भाइयों। अर्थात जो नर्सरी आपकी लगभग पच्चीस से तीस दिन में तैयार होती है वो आपकी बीस से पंद्रह दिन में तैयार हो जाएगी किसान भाइयों। किसान भाइयों, जो हम वीडियो आपको बना रहे हैं किसान भाइयों, तो आप हमें ये बताइए कि आपको किस टॉपिक पर वीडियो चाहते हैं चाहते हैं अर्थात कौन सी फसल के बारे में आप जानकारी चाहते हैं, तो मैं उसकी बारे में आपको जानकारी देने की पूरी कोशिश करूँगा किसान भाइयों। मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं। यदि मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक करें और किसान हित में अधिक से अधिक शेयर करें। Thank you किसान भाइयों।